उनको कुछ बातें चुभती हैं, बहुत चुभती हैं, चेहरा लाल पीला हो जाता है। उनको ये परेशानी है कि हिंदुस्तान तो उनके परिवार के नाम लिख करके अंग्रेज लोग गए थे, पता नहीं अंग्रेजों के वारिस कौन थे, हम तो नहीं जानते भाई, लेकिन उनको लगता है कि अंग्रेज उनके परिवार के नाम पर हिंदुस्तान लिख के गए थे और चार चार पीढ़ी हमारे हाथ में रहा। अब उनके गले उतरता नहीं, चार साढ़े चार साल हो गए, वे 440 में से 40 हो गए। देश की जनता ने उनको चुन चुन करके घर भेज दिया, लेकिन अभी भी आंसू बहाते रहते हैं। चाय वाला, चाय वाला बैठ गया, कैसे बैठ गया? उनके दिमाग में बैठता ही नहीं है कि गरीब मां का बेटा उनकी, उनको अंग्रेजों ने जो विरासत में दी थी उस राजगद्दी पर बैठ कैसे गया। जब तक आप हिंदुस्तान के लोकतंत्र को नहीं समझोगे, आप ये चाय वाले को दिन रात गाली देते रहोगे। हिंदुस्तान का लोकतंत्र हिंदुस्तान की आवाम में है। हिंदुस्तान का लोकतंत्र पढ़े हो, अनपढ़ हो, शहरी हो, ग्रामीण हो, युवा हो, बुजुर्ग हो, माता हो, बहन हो, उनकी सोच समझ में पला बड़ा है। एक परिवार हिंदुस्तान के लोकतंत्र किसी को ठेका नहीं दिया हुआ है। अभी भी रो रहे हैं और अब तो नई चीज लाए, कहते हैं कि फलाने फलाने महापुरुष थे, इसके कारण, पंडित नेहरू के कारण ये मोदी चाय वाला प्रधानमंत्री बन गया। अगर आपके दिलों में इतना लोकतंत्र की भावना भरी पड़ी है, अगर आप इतना लोकतंत्र का सम्मान करते हैं, एक छोटा काम कर दीजिए। बताऊं बताऊं बताऊं? ये कांग्रेस वालों को सुनाऊं सुनाऊं? आपकी अनुमति हो तो सुना दूं।
अरे अगर आपके उसूलों के कारण, आपके लोकतंत्र के प्रति श्रद्धा के कारण, संविधान में आपकी भूमिका के कारण अगर आप दावा करते हैं कि पंडित नेहरू के कारण अगर modi देश का प्रधानमंत्री बन गया, एक चाय वाला प्रधानमंत्री बन गया, अरे देश छोड़ो, एक बार, बहुत बार नहीं, एक बार कम से कम पांच साल के लिए आपके परिवार के बाहर का कोई अच्छे कांग्रेसी को कांग्रेस पार्टी का अध्यक्ष बना दो, मैं मान लूंगा। अरे मैं मान लूंगा कि नेहरू जी ने ऐसी लोकतांत्रिक परंपराएं पैदा की थी कि जिसके कारण कोई समर्पित कांग्रेसी कांग्रेस पार्टी का अध्यक्ष बन पाया। एक परिवार के बाहर जरा कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष को बनकर कर दिखा, पांच साल के, ज्यादा नहीं। और मैं जानता हूं भारत के लोकतंत्र के लिए अच्छा होगा कि परिवारवाद से देश बाहर निकले, ये राज परिवार बन बैठे हुए उनसे बाहर निकले, ये देश के लिए आवश्यक है। लेकिन चाय वाला प्रधानमंत्री बन गया, इसके लिए वो सवा सौ करोड़ देशवासियों को क्रेडिट देने के लिए तैयार नहीं है। ये उनकी अलोकतांत्रिक मानसिकता का परिणाम है। उसके लिए भी नेहरू को ही क्रेडिट देने का मन करता है। अगर लोकतंत्र में श्रद्धा है तो चाय वाले का प्रधानमंत्री बनने का यश modi को भी नहीं जाता है, बीजेपी को भी नहीं जाता है। अगर उसका यश जाता है तो मेरे सवा सौ करोड़ देशवासियों की जागरूकता को जानता है, देशभक्ति को जाता है।